मुझपर पुर जिले में एक बार फिर प्रेम पसंग का मामला तुल पकरता दिख रहा है। मुझे तक राजेस के चाचा सुरेंदर राम ने अरोप लगाया है कि राजेस का डेड़ साल से खड़का गाउं की एक लड़की से प्रेम प्रसंग था। राजेस का सीर फटा हुआ था और हात पेर पर गहरे चोट के निसान थे। वहीं युवक की मौत होने के बाद से शवी पुरुस घर से फरार बताय जा रहे हैं। अस्थानी लोग की माने तो राजेस का प्रेम प्रसंग पिछले डेड़ सार से चल रहा था। लड़की के घरवालों को यह बात नरगवारा गुजर रही थी। बुधवार रात प्रेमकर से मिलने वा घर गया था। वहीं पर उसके परजन ने उसे पकड़ लिया। हाथ पर बांद कर उसे इतना मारा की उसकी मौत हो गई। मेटकल एस्टेचर पर उतरने के बाद लड़का दम तोड़ दिया। और बुरी तरह से लोग बाड़ा है। और यह प्रेम पसंग मतलए की देर वर्सव से चल लहा है। कितने बज़े की घटना है। घटना लड़की के दरवाजे पर 11 बज़े की सुचना है। मतलए कि यहां सुचना हम लोग के एक बज़े रातरी को मिली है। आप देखें हैं। नहीं हम देखें नहीं है। मतलए जब सव आया था मतलए की लड़का का तो उसको हम देखें। माथा मार करके फार दिया गया है। मतलए पै टूटा हुआ है, हाथ तोर दिया गया है। गरदन का यहां नस तोर गया है। और पिठी पर बुरी तरह से मारा गया है। जो लाठी का निसान पुरी तरह से है। हम लोग भी स्वंपूर पांडे युगस्ती में थे। मोबाय दोर सुचना मिला कि वहां एक आद्मी को मारा है। हम लोग वहां पहुचे तो वहां पोडी नहीं था, जो भाग दे। वहां से हम लोग उठाकर पीज़े काथी नसमीतल लाए। पोल में बदलता क्या था इसकी क्या था। ना पोल में बाहा था। अचा उसके बाद क्या हुगा? उसके बाद हम लोग काथी उसको भर्तिक किये। पावजी एक है था। पीज़े काथी पाथी किये। वहां समुन चले तो वहां से रफर कर ले दोक्तर स्टमी था। भस्तिया हम लोग भाणते है। यह हम लोग क्या होगा? बाहा रोन हो चुई नए था, वाँ जो मालुं चालै की चुई एक रहा है